दोस्तों आज में आपके लिए प्राचिन समय में धर्ती पर राज करने वाले पांच एसे भयानक दानव लेकर आया हूँ, जिनका डर आज भी लोगों के दिलों में मोजूद है, लोग आज भी इनके बारे में सुनने के बाद कापने लगते हैं, जिनके बारे में जानकर दिखाया गया है, जिसमें ये किसी डायन या फिर किसी जादूगर के इसारों पर काम करते हैं, कुछ लोग इस क्रियेचर को परीयों का एक बुरा रूप मानते हैं, ये प्राणी अकेले रहना पसंद करते हैं, और इन्हें इंसानों से दोस्ती करने के बजाए, उन्हें त नौर्स में तो लोजी में एक विसाल भेडिये के रूप में देखा जा सकता है, माना जाता था कि ये बेडिया कितना जादा ताकतवर था, जिसने रेगना रोक युद्ध के दोरान, नौर्स के देवता ओरियन को मार डाला था, हलांकी अपने पिता की मौत के बाद, ओरि से कर दिये थे सोचो अगर इतना विसाल बेडिया आज भी धर्ती पर मोजूद होता तो दुनिया में कितनी तबाई मचाता बूगी मेन इस क्रियेचर के बारे में जादातर माता पिता अपने बच्चों को बताते हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि जो बच्चे सेतानी करते या फिर अपने माता पिता का कहना नहीं मानते उन्हें बूगी मेन रात को सोने के बाद उनके बेड़ के नीचे छुपकर तब तक इंतजार करता है जब तक वो सेतानी बच्चा गेरी नींद में ना सो गया हो और फिर वो उसे चुपचाप अपने कंदों पर उठा कर प्राणी दिखाया गया है जो जब भी आस्मान में उड़ता तुफान पेदा कर देता था जिसमें हमेशा बिजलिया चमकती रहती थी जो काफी ज़्यादा बड़ा होने की वज़े से इंसानों का सिकार करता था कहा ये भी जाता है कि ये मोसम को कंट्रोल कर सकता है इसका स इतना विसाल था कि ये व्येल मचली को भी उठा कर ले जाता था सेप सिफ्टर इस प्राणी के सरीर की असल बनावट किसी को भी नहीं पता क्योंकि लोग कथाओं में इसे एक ऐसे प्राणी के रूप में दिखाया गया है जो संसार में मोजूद हर एक जीव का रूप बद दल लेता था दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिंड लगेगा इसलिए वीडियो को जरू लाइक कर दें और वीडियो की नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वी झाल झाल